सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि copyright claim kaise remove कर सकते हैं। सो, बने रहिए इस वीडियो में और देखते रहिए लास्ट तक।
लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्रोम ओपन कर लेना है। क्रोम ओपन करने के बाद अगर आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल के लिए भी सोल्यूशन है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि क्रोम को ओपन कर लेना है, जैसा कि यहाँ पर मैंने कंप्यूटर में ओपन किया है। उसके बाद क्या करना है कि आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा डेस्कटॉप मोड, जैसा कि कंप्यूटर का एक चित्र दिख रहा होगा और डेस्कटॉप मोड। तो सिंपली आपको उस पर टिक कर देना है और टिक करने के बाद वापस से यहाँ पर आपको आ जाना है। उसके बाद क्या करना है कि आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स दिख रहा होगा, तो यहाँ पर सर्च करना होगा। सर्च क्या करना होगा तो यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ पर सर्च करिएगा यूट्यूब डॉट कॉम। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद क्या होगा कि यहाँ पर आपका ओपन हो जाएगा यूट्यूब। उसके बाद क्या करना है कि जैसे ही यूट्यूब ओपन होगा तो यहाँ पर आप कोने में चले जाइएगा। कोने में आप यहाँ पर देख रहे होंगे, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर मैं कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने घेरा मार रखा है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मेरा यहाँ पर एक आइकन शो हो रहा होगा। एकदम कोने में देखिएगा आपको आइकन देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या करना है कि अगर आपका चैनल है तो ठीक है और नहीं है तो यहाँ पर आपका स्विच अकाउंट पे क्लिक करके और अपने चैनल में चले जाना है। तो मैं यहाँ पर टीसू गेमर में चला जाता हूँ। तो जैसे ही यहाँ पर क्लिक किया मैंने, तो क्लिक करने के बाद फिर से ओपन होगा। उसके बाद क्या होगा कि फिर से ओपन होगा तो यहाँ पर फिर से आपको कोने में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर देख रहे होंगे तो इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका your channel देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मैनेज वीडियो का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मैनेज वीडियो का यहाँ पर आइकन आपको दिख रहा होगा। तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है, जो कि यहाँ पर मैनेज वीडियो आप देख रहे होंगे। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे पास दो वीडियो हैं, ठीक है, मेरे पास दो वीडियो है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन में यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे को नन देखने को मिल रहा है दूसरा वीडियो में, लेकिन पहले वीडियो में मेरे को Copyright Claim देखने को मिल रहा है। तो इसे कैसे मुझे रिमूव करना है, देख सकते हैं अभी क्लेम दिख रहा है, लेकिन बाद में देखिएगा यहाँ पर नन लिख देगा। तो चलिए इसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर सी डिटेल आपको दिख रहा होगा, तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर में आ चुका है कि मैंने यहाँ पर आईपीएल से रिलेटेड कोई वीडियो बनाया था। उसके बाद यहाँ पर बोल रहा है कि इससे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बोल रहा है कि कोई भी इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर पब्लिक एवरी वन देख सकते हैं, मतलब हर एक कोई ये वीडियो देख सकता है। और यहाँ पर अगर मोनेटाइज की बात करें तो यहाँ पर अगर मोनेटाइज पे जो भी ऐड दिखाया जाएगा उसका पैसा ऑनर के पास चले जाता है, जो कि मुझे Copyright Claim भेजा है उनके पास ये चले जाएगा। तो इसको कैसे रिमूव करना है इसके बारे में यहाँ पर मैं फुल डिटेल देने वाला हूँ।
उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे को कॉपीराइट आखिर में क्लेम कहाँ से मिला है। आपको ये तो रहता है कि भाई मुझे कॉपीराइट आखिर में क्लेम क्यों मिला है, तो Copyright Claim इसलिए मिला, मिला है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जस्ट आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे को यहाँ पे घेरा मारा हुआ आ रहा है कि मैंने यहाँ पर मैंने Copyright Claim यूज किया है, इसीलिए मेरे को यहाँ पर कॉपीराइट दिया गया है। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जैसे मैं कहूँगा वैसे ही सिर्फ आपको करते जाना है। तो Copyright Claim यहाँ पर देख सकते हैं कि कॉपीराइट किस वीडियो पर मेरे को मिला है, तो यहाँ पर देख सकते हैं सलाम रॉकी भाई कुछ करके एक गाना है, वहीं पर मेरे को Copyright Claim देखने को मिला है। तो उसको रिमूव कैसे करना है, तो रिमूव करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। देख सकते हैं कि यहाँ पर सेकंड भी दिया हुआ है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ पर देख सकते हैं कि एक उन्नीस से लेके एक इकतीस के बीच में मेरे को मिला है। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देख रहे होंगे कि सिलेक्ट एक्शन, तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद आपके पास तीन ऑप्शन दिए जाते हैं। पहला कि यहाँ पर या तो टर्मिनेट आउट कर दीजिए, मतलब कि यहाँ से ट्रिम आउट कर दीजिएगा, यानी कि ये पूरा यहाँ से जो भी कॉपीराइट क्लेमेड है उसको आप यहाँ से वीडियो में से रिमूव ही कर दीजिए। या दूसरा ऑप्शन दिया जाता है कि रिप्लेस सॉन्ग, यानी कि इसी जगह पे अगर आप दूसरा सॉन्ग लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे दिया हुआ है रिप्लेस सॉन्ग। तीसरा दिया जाता है कि म्यूट सॉन्ग, यानी कि आप इस गाने को जिस पे मेरे को Copyright Claim देखने को मिला है उसे यहाँ पर आप म्यूट कर सकते हैं, तो Copyright Claim हट जाएगा। तो मैं सबसे अच्छा मेरे लिए रहेगा कि मैं इसे ट्रिम आउट कर देता हूँ, यानी कि मैं कट कर देता हूँ, मुझे टेंशन ही नहीं रहेगा। तो चलिए मैं इसे ट्रिम आउट कर देता हूँ। तो ट्रिम आउट करने के लिए यहाँ पर फर्स्ट वाले आइकन पे दिख रहा होगा आपको कि ट्रिम आउट सेगमेंट दिया हुआ है, तो इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद देखते हैं क्या हुआ कि यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर में आ चुका है अफेक्टेड पुलिस, यहाँ पे आ चुका है पब्लिक, उसके बाद यहाँ पे ट्रिम आउट सेगमेंट, उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कंटिन्यू करने के लिए, मतलब इतना स्टार्टिंग है और एंडिंग इतना है। तो मुझे क्या करना है कि सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फिर से आपके पास ऑप्शन दिया जाएगा कि ट्रिम आउट करना चाहते हैं या नहीं। तो अगर कैंसिल करना चाहते हैं तो अभी से भी इसे कैंसिल कर सकते हैं, अगर डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपली ट्रिम पे क्लिक करिए। ट्रिम पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरा हट चुका है। और उसके बाद मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ पे प्रोसेसिंग ले रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर मेरे को प्रोसेसिंग ले रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसेसिंग वीडियो। तो यहाँ पर मैं अभी प्रोसेसिंग लेने देता हूँ, उसके बाद खुद से ही यहाँ पर ट्रिमेड आउट हो जाएगा, यानी कि हट जाएगा। और यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रहा होगा कि ट्रिमिंग इज इन प्रोसेस, मतलब कि यहाँ प्रोग्रेस, यहाँ पे अभी प्रोग्रेस में है, यहाँ पर हो जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पर आपका यहाँ से Copyright Claim हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि कब तक रिमूव होता है।
तो फाइनली आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरे को Copyright Claim हट चुका है और यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपको कॉपी, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन में आपको नन देखने को मिल रहा होगा, यानी कि यहाँ से मेरे को कॉपीराइट यहाँ से रिमूव कर चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं कि नन। तो आप इसी तरह यहाँ से रिमूव कर सकते हैं Copyright Claim, जो कि यहाँ पर आप देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ से मेरे को Copyright Claim हट चुका है। तो आप इसी तरह से रिमूव कर सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिए और लाइक दबाना न भूलें।